है बीवी ने, मेरे एक दोस्त ने एक लिस्ट बनाई है, सुनी, वो कहती है बनाने में घंटों लगते हैं और खाने में पलवर, कभी-कभी बड़े जतन से बनाती है, सुभे ऐसे तैयारी करके, कभी कुछ धूप में सुखा के, तो कभी कुछ पानी में भिगो के, कभी मसाले तो कभी कुछ सी मीठी, सारे स्वात समेट लेती है, आलू के पराठों में, या गाजर के हलवे में, उपर बारी कटे धनिये के पत्तों में, या पीस कर डालेगा हिलाईची के दानों में, सारे स्वात समेट देती है, एक छोटी सी धाली में, ना जाने कहां कहां से पकड़ किलाती है, नजाने कितना कुछ तो होता है, कभी लिस्ट बनाना, बीवी ने जो कुछ भी कभी भी बनाया है, तुम बना नहीं पाओगे, हमें भी बस खाना ही दिखता है, पर नहीं दिखते किचन की गर्मी, उसका पसीना, हाथ में गरम तेल के छीटे, कटने के निशान, कमर का दर्द, पैरों में सूजन, सफेद होते बाल, कभी नहीं दिखते, कभी तो ध्यान से देखो न, उसकी छोटी सी रसुई में कोई दिखेगा तुमें, जो बदल गया है इतने सालों में, दाथ हिले होंगे कुछ, बाल जड़ गया होंगे कुछ, जुर्यां आई होंगे कान को घर बनाने में, चश्मा लगाए हाथ में अपनी कर्ची, बेलन लिए जुटी होंगी, आज भी वही कर रही है, जो कर रही है पिछले 25-30 सालों से, और तुम्हें देखते ही पूछेगी, क्या चाहिए, तभी देखना, उसके मन के कुछ अनकहे जजबात, दबी हुई इच्छा हैं, जो दिखती नहीं, क्योंकि जो दिखती नहीं, उन्हें देखना और भी ज़्यादा ज़रूरी होता है, जब रसोई से तो बिसकेट या रस हाथ में लेकर निकलता हूँ, कभी उसकी गयर मौझूदगी में, तब उसकी बात सोचने पे मजबूर कर देती है, क बनाने में गंटों लगते हैं, खत्म एक बार में हो जाता है, पूरा घर बनाया है, दिन रात महनत करके, कभी बनाना लिस्ट और क्या क्या बनाया है बीवी ने, लिस्ट बन नहीं पाएगी, कोशिश करना